सब्जेक्ट साइंस क्लास ECD4 तोड़े वी स्टार्ट न्यू यूनिट बॉन्स यूनिट 2 बॉन्स एंड मस्टिस हुमन्स बाडी जो हैं मुक्तलिप होती है शकलों में साइस में वेट बजन में एंड लंबाई हाइट लंबाई में हर एक मजिसम का हर एक मुक्तलिप प्रेम होता है यानि सांचा होता है डू यू नो क्या आप जानते हैं वाट इट इस डेट गिव शेप यूर्ट वावर बाडी वो कौन सी चीज है जो हमारी बाडी को एक मफ्थूस शकल देती है जो होती हैं हमारी बाडी को एक फ्रेम देती है यानि सांचा देती है इट इस इसकेलेटन जे हमारे इसकेलेटन है डेट किव शेप टो आवर बाडी जो हमारी बाडी को एक मक्सूस शकल देता है एंड कीप अपराइट पोदिशन और मक्सूस शकल में खड़ा करता है जो हमारी बाडी के अंदर नरम उजवा है जैसे हमारे अंदर नरम उजवा है जैसे हमारे लंग से हर्ड है When we become adult, जब हम जमान होते हैं, we have 206 bones in our body. तो हमारे जिसम में 206 हडियां होती हैं. What is the number of bones in friends? हमारी कितनी numbers होते हैं, कितनी तादाद होती हैं, छोटे बचों में हडियों की. So we describe bones, then we describe muscles and joints. Muscles, पठे and joints, जोड. Bones cannot move on their omen. Bones हमारी जो हडियां होती हैं, वो खुद मूग नहीं करती. Bones work together. Bones जो होते हैं, वो साथ काम करते हैं with muscles and joints. Joints के साथ और जोडों के साथ और muscles यानि पठों के साथ. The place where two bonds meet, वो जगा जहां पे two bonds meet कर रहे हैं, मिल रहे हैं, उसको हम joints केते हैं, जोड केते. We can bend our body at the joint, वो हम अपनी body को, जिसम को मोडते हैं, कहां पे joints पे, जोडों पे. Some joints allow us to move in all direction, कुछ जो joints होते हैं, जोड होते हैं, वो हरकत करते हैं, मुक्तलिक तरफों में, such as a shoulder joint, जिसे हमारे कंधों का joints होता है, जोड होता है. But some joints allow only a limited moment, but कुछ जो होते हैं, joints जोड होते हैं, वो मक्सूस में हरकत करते हैं, तरफ में such as a knee joint, जिसे हमारे कुट्णों का joint होता है, जोड होता है. यह हमारा elbow joint, यह हमारा shoulder joint, यह हमारी muscles है, यह ankle joint से, यह knee joint से. Muscles and joints work together. Muscles जो होते हैं, हमारे जोड और जो पठे होते हैं, वो काम साथ करते हैं, to move the body, हमारी बाड़ी को हरकत करवाने के लिए, muscles are attached to the bones. Muscles जो हमारी muscles पठे होते हैं, वो किस bones के साथ जुड़े हुए होते हैं, to keep our muscles strong, हम अपनी muscles जानी, हम अपने पठन को strong करते हैं, ताकतवर करते हैं, and in a work state, अपनी काम की हालत में, we need healthy food हमें, सेहत मत गाने की जरुत होती हैं, exercise और वर्दिश की. So, we completed this unit. Thank you. झाल